बिना वाजे सडक पर निकलने वाले पर धनबाद पुलिस आएगी सक्ति से पेश आपको बता दे जिस तरह पुरी देश में करोना संक्रमन की रफ्तार बढ़ रही है जारखन में भी दो मामले सामने आए हैं और इस संक्रमन की जैन को दोड़ने के लिए लोगों को रामबान रूपी सोसल डिस्टेंसिंग को अनुपालन करने की अपील प्रधाल मंत्री नरेंदर मोदी सुबे की सरकार वाजजिला पुलिस प्रसासन कर रही है लेकिन फिर भी क कुछ अस्समाजिक तत्तों को समझना मुश्किल है उन लोगों को करोना रूपी यम्राज का कोई डर नहीं है वहीं ठनबाद सिस्पी की सुर कौसल ने बताया कि विगत कई दिनों से लोगों से अपील की जा रही है कि लोग घर पर रहें सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करे अनवस्यक कार में बाहर नागू में या घातक संक्रमन है किसी को भी अपने लपेटे में ले सकता है अगर कोई कुछ अवस्यक वस्तु जैसे रासन, दवाई, सबजी, फल के लिए बाहर जाते हैं तो अपने नजदी की दुकान से समान लेकर तुरंत घर जाएं प्रशासन अपील कर रहा है समस्त धनबाद वासियों से कि कोरोना का हम लोग देख रहे हैं कि किस प्रकास से पूरे देश में रफ्तार बढ़ रही है जारखंड में दो मामले आए हैं लेकिन इस बात से इंकार नहीं किया रहा सकता कि यह और रफ्तार पकड़ सकता है इन सारे संक्रमण की आशंका को ध्यान में रखते हुए जो स्वास्त विभाग के त्वारा निर्देश दिये गए हैं कि अनावश्यक रूप से घर से बिलकुल ना निकले यह कानुनी रूप से भी गलत है और मानवी एहित से भी अगर देखा जाए स्वास्त की दृष्टी से तो पूरी तरीके से वो संक्रमण को एक तरीके से आमन्तृत करने जैसा होगा अगर कोई काम से आप निकलते भी हैं सब्जीफर लाने के लिए या राशनल लाने के लिए दौा लाने के लिए तो एक आदमी पैदल निकले जा करके नजदीक की दुकान से सामान करी दे और वापस तुरंत अपने घर पर आए जब आप दुकान पर भी जाते हैं तो नावस्यक भिड़ना लगाएं वहाँ पर सोसल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करें अब बहुत जब देखा जा रहा कि सोसल डिस्टेंसिंग का मतलब पालन नहीं किया जा रहा है वेवज़े लोग सड़कों पर घूंके नजरा रहा है उसी के लिए हम लोग पूरा का पूरा महाकमा मैं ग्रामी नस्पी साहब डीस्पी लॉयन और्डर थाना प्रभाई सारे ल लोगों के साहियों की इसमें बहुत आवशक्ता है अधरवाइस पुलिस को और सक्ति करें